हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो के अंदर हम पढ़ते हैं mol avdharna mole concept के बारे में। तो वीडियो को एंड तक देखना। चलिए अपन स्टार्ट करते हैं। दोस्तों class 11 chemistry chapter number first होता है रसायन विज्ञान की कुछ मूल अवधारणा। इसमें नेक्स्ट ये वीडियो है आपका सोलह वीडियो और इसका नाम है mol avdharna. टॉपिक का नाम है mol avdharna mole concept. तो mol avdharna mole concept क्या होता है इसके बारे में हम डिटेल से देखेंगे, तो देखिए ध्यान से। दोस्तों मैं आपको एक एग्जाम्पल बताता हूँ, उसके बाद में आप लोग समझेंगे कि mol avdharna mole concept क्या होता है। वो अगर दोस्तों मैं यहाँ पर एक लिखता हूँ बारह वस्तुओं का समूह, बारह वस्तुओं का समूह, ठीक, या बारह वस्तु भी बोल सकते हैं इसको। अब बारह वस्तुओं में या तो हो सकता है बारह केले, कोई भी आप लोग समझ लीजिए, बारह केले, बारह आम, बारह पेन, बारह टॉर्च। तो आप लोग इसको एक रैंडमली नंबर मैंने बताया आपको, समझना ध्यान से। बारह वस्तुओं का समूह जिसमें कुछ भी हो सकता है बारह। इन बारह वस्तुओं को हम अलग-अलग नहीं कहेंगे और एक अच्छा सा नाम दे देंगे, और वो है दोस्तों क्या, एक दर्जन। क्या नाम दे देंगे इसका, एक दर्जन। चाहे ये हो चाहे बारह वस्तुओं का समूह, कोई भी आप लोग, तो इसको हम लोग क्या कहेंगे, एक दर्जन। तो जो भी संख्याएं थी, जो भी बारह संख्याएं थी, उसका हमने एक नाम दिया जो कि है एक दर्जन या दर्जन। उसी प्रकार से अगर मैं एक एग्जांपल और बताऊं आपको, बीस वस्तुओं का समूह, बीस वस्तुओं का समूह या बीस वस्तुएं, बीस वस्तुओं का समूह, इनका भी अलग-अलग एक संख्या है, उसको अलग-अलग नाम देने के बजाय हम इसको कहेंगे एक स्कोर। क्या कहेंगे इसको दोस्तों, एक स्कोर। ठीक, क्या कहेंगे, एक स्कोर। यहां तक तो आपको समझ में आ चुका है। ठीक, अब उसी प्रकार से दोस्तों यहाँ पर एक संख्या दे रखी है जो कि संख्या है six point zero two three into ten की पावर ट्वेंटी थ्री, और इस संख्या का एक नाम है अच्छा सा, क्या नाम है, आवोगाद्रो संख्या। आवोगाद्रो संख्या, अभी ये नाम नहीं है, बस इतना इस संख्या का नाम है। जैसे बारह केले, तो बारह केले तो six point zero two three into ten की पावर ट्वेंटी थ्री क्या है, आवोगाद्रो संख्या। अब इस संख्या का हम एक अच्छा सा या एक शब्द में नाम दे देते हैं दोस्तों, एक मोल। क्या नाम दे देते हैं? एक मोल। अर्थात जो mol avdharna है, mole concept है, वो ये है दोस्तों कि ये जो संख्या है उस संख्या को हम लोग क्या कहते हैं? mol avdharna, mole concept या एक मोल कहते हैं। तो हम क्या करते हैं, कोई भी संख्या होती है उन संख्याओं को अलग-अलग नाम या फिर इन संख्याओं को हम नाम नहीं दे करके इसको एक ही शब्द में प्रदर्शित करते हैं या नाम दे देते हैं, वो होता है दोस्तों यहाँ पर mole concept को समझना आसान। कैसा होता है देखिए ध्यान से इसको पढ़िए, क्या कहता है mol avdharna. परमाणु एवं अणु आकार में अत्यंत छोटे होते हैं। जो भी आपके परमाणु होते हैं वो अणु होते हैं, वो आकार में इतने अत्यंत छोटे होते हैं, परंतु किसी पदार्थ की बहुत कम मात्रा में भी इनकी संख्या बहुत अधिक होती है। अगर आप छोटे से छोटे भाग में भी इनकी संख्या की बात करेंगे तो बहुत ज़्यादा इसकी संख्या होती है, ठीक है। इनकी बड़ी संख्याओं के साथ काम करने के लिए इतने ही परिमाण के एक मात्रक की आवश्यकता होती है। अब इन संख्याओं को हम काम में लेने के लिए या काम करने, इसके साथ में काम करने के लिए जो भी हमारे पास में रिजल्ट होगा, इतने रिजल्ट के लिए एक इसकी मात्रक की आवश्यकता होती है, जो कि एक हम मोल बोल सकते हैं, ठीक है। तो उसी प्रकार अति सूक्ष्म स्तर पर कण हैं, जैसे कि परमाणु, अणु, कण, इलेक्ट्रॉन आदि के लिए एक मोल का प्रयोग करते हैं। इनके लिए हम सूक्ष्म स्तर के कणों के लिए परमाणु हो गया आपका, अणु हो गया, इलेक्ट्रॉन हो गया, इसके बाद कण हो गया, तो उनके लिए हम क्या किसका प्रयोग करते हैं? एक मोल का प्रयोग करते हैं। इनके लिए हम एक मोल का प्रयोग करते हैं। अर्थात किसी पदार्थ का एक मोल, ये डेफिनेशन है यहाँ से, अर्थात से, ठीक है। किसी पदार्थ का एक मोल उसकी वह मात्रा है जिसमें उतने ही कण उपस्थित होते हैं जितने की कार्बन 12 समस्थानिक के ठीक 12 ग्राम में परमाणु की संख्या होती है। ठीक उसी प्रकार से दोस्तों ये बात कह रहा है कि एक मोल उसकी वह एक मात्रा होती है जिसमें उतने ही कण उपस्थित होते हैं जो कि कार्बन 12 के समस्थानिक जो कि ठीक 12 ग्राम में परमाणु की संख्या होती है, उतने ही उपस्थित होते हैं। अब ये आपको समझाया मैंने कि एक मोल में कितने कणों की संख्या होती है। तो एक मोल में जो कणों की संख्या होती है वो कितनी होती है, six point zero two three into ten की पावर ट्वेंटी थ्री, जो कि एक मोल इसको कहते हैं, और एक मोल में इतने संख्या होगी। अब और एग्जाम्पल लेकर के इसको हम समझेंगे, इतना स्क्रीनशॉट ले लो। तो दोस्तों आप लोगों ने सीखा कि यदि हम एक मोल देखा जाए तो क्या होता है, तो एक मोल का जो संख्या होती है वो होती है कितना, six point zero two two into ten की पावर ट्वेंटी थ्री हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर ध्यान रखना, कि ये संख्या होती है वो किसी के लिए भी लिख सकते हैं हम लोग। जैसे आगे हम समझते हैं, समझिए इसको। यदि मैं आपको कहूँ दोस्तों कि एक मोल परमाणु, एक मोल परमाणु, एक मोल परमाणु, इसके लिए क्या होगा, तो एक मोल परमाणु का मतलब क्या होगा, six point zero two two into ten की पावर ट्वेंटी थ्री परमाणु। डन। यदि मैं लिखूँ एक मोल अणु, तो इसके लिए भी वही हो जाएगा six point zero two two into ten की पावर ट्वेंटी थ्री अणु। एक मोल यदि मैं लिखूँ दोस्तों इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन, तो यहाँ पर हो जाएगा six point zero two two into ten की पावर ट्वेंटी थ्री इलेक्ट्रॉन। ठीक है, इसको इलेक्ट्रॉन को आप पूरा लिख लेना, मैंने किया है ई माइनस। यदि मैं लिखूँ एक मोल प्रोटॉन, एक मोल प्रोटॉन, प्रोटॉन, तो भी क्या होगा दोस्तों, six point zero two two into ten की पावर ट्वेंटी थ्री प्रोटॉन। आप कोई भी लिखो, मोल आ गया मतलब एक मोल आ गया मतलब आवोगाद्रो संख्या। तो भाई साहब ये जो संख्या है वो है आपका आवोगाद्रो संख्या, और आ-, एक मोल में इतनी संख्या होती है। अब इस संख्या को लिखने के बजाय हम लोग क्या लिख सकते हैं, एक मोल लिख सकते हैं। क्या लिख सकते हैं, एक मोल लिख सकते हैं। तो आवोगाद्रो संख्या होता है। अब यहाँ पर मैंने आगे जो लिखा था वो यहाँ पर टू थ्री किया था, तो टू टू लिखो तो भी, टू थ्री लिखो तो भी, ठीक है, इसको राउंड अप करेंगे तो इतना हो जाएगा। आवोगाद्रो जो नंबर होता है इसको हम दर्शाते हैं आवोगाद्रो नंबर, तो एन है, ए मतलब आवोगाद्रो, एन मतलब नंबर। ओके, अब मैं आपको एक आगे बताता हूँ चीज़। देखिए यदि दोस्तों हम लोग एक मोल कोई भी ले सकते हैं, एक मोल हमारे पास में कोई एक्स परमाणु हो सकता है, अणु हो सकता है, ठीक है, वो लिया हमने, तो ये किसके बराबर होता है, तो six point zero two two into ten की पावर ट्वेंटी थ्री परमाणु या अणु हो सकता है। तो यहाँ पर एक्स लिखूंगा मैं, एक्स का मतलब यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, एक्स का मतलब यहाँ पर है, इसका मतलब परमाणु या अणु, ये है बराबर। उसका दोस्तों हम लिखेंगे अणुभार या परमाणु भार। परमाणु होगा तो उसके लिखेंगे परमाणु भार, अणु होगा तो इसके लिए लिखेंगे अणुभार, वो भी किसमें, ग्राम, एक्स, एक्स का मतलब कोई भी परमाणु, ठीक है। ये चीज़ देखते हैं हम लोग। देखिए यदि दोस्तों मैं लेता हूँ यहाँ पर एक मोल हाइड्रोजन, एक मोल हाइड्रोजन, एक्स की जगह मैंने हाइड्रोजन को लिया, तो ये किसके बराबर होगा, six point zero two two into ten की पावर ट्वेंटी थ्री एच। तो एच क्या है, परमाणु, लिखेंगे यहाँ पर परमाणु, ठीक है, इक्वल्स टू हाइड्रोजन होता है, इसके द्रव्यमान संख्या कितनी होती है, तो हाइड्रोजन होता है इसकी परमाणु संख्या होती है दोस्तों एक, द्रव्यमान संख्या होती है एक, तो इसका क्या हो जाएगा, परमाणु भार आ जाएगा। क्या आ जाएगा, परमाणु भार, जो कि कितना होता है, एक। तो हम यहाँ पर लिखेंगे दोस्तों एक ग्राम किसका, हाइड्रोजन का, ठीक। उसी प्रकार से यदि हम लोग एक मोल एच टू के लिए लिखना चाहे, एच टू का मतलब है दोस्तों अणु, तो हो जाएगा six point zero two two into ten की पावर ट्वेंटी थ्री एच टू अणु है, इसका कितना होगा, तो हाइड्रोजन का है एक परमाणु भार या द्रव्यमान संख्या, तो दो हाइड्रोजन के लिए कितना हो जाएगा, दो, तो यहाँ पर आ जाएगा दोस्तों दो ग्राम मीटर एच टू। डन। यदि हम दोस्तों लिखना चाहे एक मोल ओ टू के लिए, ओ टू क्या हो जाएगा, अणु, तो क्या हो जाएगा six point zero two two ten की पावर ट्वेंटी थ्री, टेन की power twenty three O two अणु है, अणु आ जाएगा। अब इस ओ टू अणु का कितना होगा, तो देखिए ऑक्सीजन होता है, इसकी द्रव्यमान संख्या कितनी होती है दोस्तों, परमाणु संख्या कितनी होती है तो आठ, द्रव्यमान संख्या कितनी होती है सोलह, एक क्या कितना हो जाएगा सोलह, ये क्या है परमाणु भार है, तो ओ टू क्या है अणुभार के लिए बात करेंगे हम, परमाणु भार। अगर ओ टू के लिए देखा जाए तो क्या होगा, सोलह इंटू दो कितना आ जाएगा बत्तीस, क्लियर है ना। तो यहाँ पर कितना आ जाएगा थर्टी टू ग्राम ओ टू। आ गई बात समझ। आप किसी के भी लिए लिख सकते हो। यदि मैं आपको यहाँ पर आगे होमवर्क के लिए देता हूँ तो आप लोग इसको कर लेना, आप लोग लिख लेना। एक तो एक मोल एन ए सी एल के लिए लिखो, एक मोल एन टू के लिए लिखो, एक मोल एस के लिए लिखो, सल्फर के लिए लिखो। एक और देता हूँ, एक मोल सी ओ टू के लिए लिखो। ठीक है, कुछ नहीं करना है, जो कि ये इसके एक मोल का मान जो है वो, और साथ में परमाणु है या अणु है जो भी है उसका द्रव्यमान संख्या यानी कि परमा द्रव्यमान संख्या होगी। अब इसकी परमाणु होगा तो इस हिसाब से आ जाएगा परमाणु भार, और अगर अणु होगा तो क्या आ जाएगा अणुभार उसका। ठीक है, तो यह आप लोगों के लिए होमवर्क है। बाकी मैंने आपको समझाया कि mol avdharna, mole concept का मतलब क्या होता है। तो मोल का मतलब होता है दोस्तों आवोगाद्रो संख्या, जो कि संख्या होती है six point zero two two into ten की पावर ट्वेंटी थ्री। उस संख्या को हम पूरा न लिख करके इसको एक नाम देते हैं जो कि होता है मोल या एक मोल, और उस संख्या को क्या कहते हैं, आवोगाद्रो संख्या। ये संख्या बहुत बड़ी है, मतलब आप समझ सकते हो कि six point zero two two इसके बाद में है दस की तेईस है, मतलब तेईस जीरो, कितनी संख्या होगी, बहुत ज़्यादा संख्या होगी। ठीक है, उसका हम क्या नाम दे देते हैं, एक मोल। किसी के लिए भी लिखो, एक मोल लिखा मतलब ये आवोगाद्रो संख्या आ जाएगी। जैसा हमने आगे बात की थी दोस्तों कि बारह केले, इसका मतलब क्या, एक दर्जन है ना। बारह कोई भी वस्तु है उसके लिए एक दर्जन, बीस कोई वस्तु है उसके लिए हम एक स्कोर का यूज़ करेंगे। उसी टाइप से यदि हमारे पास में इतनी संख्या है तो इसके लिए एक मोल का यूज़ करते हैं। तो दोस्तों ये होता है mole concept, mol avdharna। सो आई होप को सारा समझ में आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।